हनन्याह सफीरा को करना क्या चाहिए था, उनको उनके लिए क्या करने के लिए ठहराया गया था कि वो अपनी जमीन को बेच करके, मतलब अपने जीवन के भाग जो उनके पास धन आता है, जो धन उनके पास था वो परमेश्वर के पतरस के हाथों में रखना है, कलीसिया के लिए, कलीसिया के कार्य के लिए रखना है। तो ये बात तो बहुत बड़ी थी और शैतान इसको नहीं सुन सकता ये चीज है, क्योंकि अगर आप ये चीज करते हैं तो शैतान आप में हारता है और आप रिहा हो जाते हैं। जब आप परमेश्वर के आयत को पूरा करते हैं, जैसे कि अगर हम समझे कि एलिय्याह ने जब पर, कर्मेल पर्वत के ऊपर जैसी उसने बलिदान किया, बाइबल कहती वहां आग उतर आई। दाऊद लिखा है कि जैसे वहां पर दाऊद ने बलिदान किया तो वहां पर जो दूत था मारने वाला वो रुक गया। ऐसे कई स्थानों पर अब्राहम ने बलिदान किया। तो सारी चीजें बलिदान के ऊपर हैं। बलिदान का मतलब अब ये नहीं कि प्रभु हमारे हाथ और पैर को काटना चाहता है, प्रभु हमारे अंदर की तमाम गुनाह की प्रवृत्ति, पाप की प्रवृत्ति को प्रायश्चित के साथ बाहर करना है। आप उसके सामने नतमस्तक होते हैं, वो सर्वशक्तिमान ईश्वर के सामने जब आप नतमस्तक होते हैं, प्रायश्चित करते हैं, आपके अंदर के पाप टूटते हैं, श्राप टूटते हैं और वो वो निकल जाते हैं आपके अंदर से, आपके मन से। जरा बातों को समझिए। और यहां पर हनन्याह और सफीरा क्या कर रहे हैं? जब बलिदान चढ़ाने की बात आती है, जब परमेश्वर के राज्य के लिए बात आती है, तब उसी समय शैतान ने इनके मनों में बात किया। मनों में क्या बात किया कि अरे जी ठीक है, ठीक है, ठीक है, जो तेरे पास धन है वो चर्च के लिए या परमेश्वर के राज्य के लिए मत बीज बो, उसको अपने पास रख ले, थोड़ा सा चोरी करके या छुपा कर अपने पास रख ले, थोड़ा सा ही पतरस को बोल देना, झूठ बोल देना, वहां पर क्या जाता है, तेरा धन तेरा है, झूठ बोल देना। ना ना ना, पतरस ने इस बात को पहले ही आपके सामने रखा था कि जो कुछ भी तेरा है वो तेरा ही है। अगर तू अपने जमीन को बेच रहा है, सब कुछ तेरा ही है, उसमें झूठ बोलने की कोई जरूरत नहीं। चार में लिखा है कि जब तक वह तेरे पास रही क्या तेरी ना थी, और जब वो बिक गई तब भी तेरे पास तेरा पैसा ही रहा, वो पैसा तेरे वश में ही था, तूने अपने मन में क्यों विचारी? ये ही तो गलती किया, तूने मनुष्यों से नहीं परंतु परमेश्वर से झूठ बोल दिया। याद रखना प्रिय जन, हम की परमेश्वर के समीप जब आते हैं तो उसको समझ लो कितना सच्चाई में निवास करने वाला परमेश्वर है, उसके साथ किस तरीके से हमें आत्मिक जीवन को रखना चाहिए, किस तरीके से उसके साथ चलना है, उसे कौन से चलन पसंद है।
यीशु को कौन सा चलन पसंद है? यीशु किस तरीके का कैरेक्टर चाहता है, किस तरीके का चरित्र चाहता है? विधवा स्त्री के चरित्र को अगर देखें जो सारपत नगर में थी, उसने परमेश्वर के दास के हाथों में पहला रख दिया। उसने कहा कि पहले मेरे लिए लेके आ। उसने ये नहीं कहा कि तू रोटी फुलके बना ले और अपने बेटे के लिए और तू खा लेना, तब मेरे लिए लेके आना जो एक आध थोड़ा से बचेगा। उसने कहा नहीं, अगर उसमें से एक रोटी बन सकता है तो उस एक रोटी को पहले मेरे लिए तू दे दे। तो याद रखो कि वहां सारपत नगर की जो विधवा थी और उसका बेटा नहीं खाया, और वो विधवा स्त्री ने जो रोटी, एक ही रोटी बनने का उसके पास मैदा था, उस रोटी को बना करके वो किसके हाथ में पहले रखती है? उस एलिय्याह के, परमेश्वर के दास के हाथ में बगैर सवाल किए, बगैर संदेह किए वो जब उसे रख देती है तो बाइबल कहती है कि उसके हांडी में तेल और उसके जो उसका जो मैदा था, जहां पर उसका मैदा रखने की जगह था, वो पूरी तरह भरा हुआ था, भर गया था। याद रखना, क्यों? क्योंकि वचन को उसने क्या किया? पूरा किया। वचन को पूरा किया प्रियजन। तो हो सकता है कि हमारी जिंदगी में कुछ ऐसी परिस्थितियां होती हैं, हमें परमेश्वर के लिए, परमेश्वर के सामने झूठ नहीं बोलना चाहिए। यदि हमें परमेश्वर के लिए बलिदान चढ़ाना है तो झूठ शामिल नहीं करना, ना देना अच्छा है, वहां पर झूठ शामिल नहीं करो। सच्चाई से हमें प्रभु के सामने, यदि आप सच्चे आत्मिक व्यक्ति हैं तो हमें उस वचन को पूरा करना है जो वचन लिखा हुआ है, जो परमेश्वर यहां पर हमें दर्शा रहे हैं। हनन्याह और सफीरा के मन में शैतान ने जिस तरीके से बात किया और हनन्याह और सफीरा ने शैतान की बात मानकर परमेश्वर के दास के सामने झूठ बोल करके अपनी जिंदगी को उन्होंने शोकित कर लिया, अपनी जिंदगी को मौत के हाथ में दे दिया। यही पतरस है जब प्रार्थना करता है तो अंधे देखते हैं, यही पतरस है जब प्रार्थना करता है तो लंगड़े चलते हैं, यही पतरस है जब प्रार्थना करता है तो मरे हुए लोग जिंदा हो जाते हैं। मतलब पतरस के स्वभाव में कौन निवास करता है? परमेश्वर निवास करता है, यीशु पिता निवास करते हैं। तो आप उसी व्यक्ति के सामने आकर झूठ बोल रहे हो तो याद रखो कि पतरस के अंदर का जो अभिषेक है, जो सामर्थ्य है, वही आपका दुश्मन बन जाता है, वही आपका शत्रु बन जाएगा। पतरस कुछ नहीं करेगा, उसके अंदर का जो अभिषेक है, जो सामर्थ्य है, वही आपसे लड़ने लगता है और वो आपको हरा देता है। याद रखना इस बात के लिए। इसीलिए यहां पर एक इस बात को रखा गया कि जो तूने जमीन को बेचा वो तेरे ही पास था, सब कुछ तेरा ही तो था, पर तूने ये बात क्यों विचारी? क्यों विचारी? मनुष्य हैं आप, मन में बुरे विचार आते हैं, हमें उसको तुरंत डांटना चाहिए। याद रखना, परमेश्वर यदि आपके मन में कोई विचार डालता है तो वो वचन के अनुसार होगा।
वो वचन के अनुसार होगा। और यदि शैतान कोई विचार आपके मन में डालता है तो वो वचन से अलग होगा, वो वचन से नहीं मिलता जुलता होगा, वो सांसारिक होगा, कपटपूर्ण होगा वो। और इसीलिए हम संगति करते हैं, इसीलिए परमेश्वर के साथ समय व्यतीत करते हैं, इसीलिए हम परमेश्वर के साथ बैठने का प्रयास करते हैं, ताकि शैतान की हर बातों को हम समझ लें। और जब तक हम परमेश्वर के वचन को नहीं समझते हैं तब तक हमारा आत्मिक स्तर नीचे रहता है। और इसीलिए हमें दाऊद कहता है कि हर दिन और हर समय, भजन 34 अध्याय वचन 1 में लिख लीजिएगा, वहां लिखा हर समय हर वक्त हमें उसको धन्यवाद देना चाहिए, उसकी महिमा करना चाहिए, क्योंकि हम अपनी आत्मिक जिंदगी को तभी शक्तिशाली रूप में देख सकते हैं। वो लिखा वहां पर, उसकी स्तुति निरंतर मेरे मुख से होती रहे, हमेशा जहां भी रहें परमेश्वर को महिमा देने, किधर भी रहें प्रभु को महिमा देने, अपने मुंह से गुनगुनाते रहने, ताकि शैतान का कोई भी विचार हमारे दिलो दिमाग में जगह ना लेने पाए। haleluya. बातों को समझ रहे हैं, गंभीर विषय है आज का कि आज हनन्याह सफीरा ने शैतान की बात मान ली, अपने मन में अपने विचार और उनके विचारों के अंदर शैतान ने बात किया। इसी तरीके से इसी तरीके से अगर वहां मत्ती 4 अध्याय के 4 पद को अगर हम पढ़ें, तब yeshu masih के मन के अंदर भी शैतान ने इसी तरह बात किया था। और जब yeshu masih को भूख लगी थी तो yeshu masih ने क्या कहा कि मनुष्य केवल रोटी से नहीं परंतु हर एक वचन से। और उसके पहले दिखाइए शैतान आकर क्या कहता है वहां पर जब भूख लगा था, तो तब परखने वाले ने पास आकर उससे कहा, हो सकता है ये हनन्याह और सफीरा परखे जा रहे हों, शैतान परखता है और उस परख को वो समझ नहीं पाए और वो मृत्यु के हाथ चले गए। याद रखना है, परखने वाले ने पास आकर उससे कहा, यदि परमेश्वर के आप पुत्र हैं तो कह दें ये पत्थर रोटियां बन जाए। वो कह देगा तो हो जाएगा, ऐसा शैतान को भी पता है। पर यहां पर यह बात नहीं है कि पत्थर रोटी बना दे और खा ले। यहां पर कुछ बात दूसरी है कि शैतान क्या दिखाना चाहता है, शैतान मनुष्य के जीवन में क्या प्रकट करना चाहता है। वो चाहता है कि इंसान रोटी के लिए किसी को मारे, किसी को कत्ल करे, अगर रोटी नहीं तो छीन ले। मतलब वो रोटी पर निर्भर करना चाहता है। इसका मतलब कि वो हमें संसार के वातावरण में हमें जीने के लिए हमें अभ्यस्त करता है। वो शैतान हमें संसार के वातावरण में जीने के लिए हमें मजबूर करना चाहता है।
वो नहीं चाहता कि आप सच्चाई के सहारे जियो। शैतान चाहता है आप बुराई के सहारे जियो। शैतान नहीं चाहता कि आप फास्टिंग के साथ जियो। शैतान नहीं चाहता कि आप उपवास करो, आप पवित्रता ही में रहो। वो नहीं चाहता। वो चाहता कि आप झूठ के सहारे जियो। वो चाहता है कि आप किसी को चापलूसी करके जियो, किसी की निंदा करके आप जियो। यही बात आज yeshu masih के सामने भी प्रकट कर रहा है। वो कह रहा है कि रोटी को ये पत्थर लेना, रोटी बना देना और आप इसे खा लें, क्योंकि आप परमेश्वर के पुत्र हैं। क्या या कैसे उकसाता है शैतान। आप संसार में पैदा हुए हैं तो देखो परमेश्वर के अंदर सामर्थ्य है कि वो आपको संसार से बाहर कर सकता है, वो आपको उस गंदगी से बाहर कर सकता है। ऐसा प्रभु में सामर्थ्य है, वो शक्तिशाली प्रभु है। दाऊद जब भजन चार लिख रहा था और वचन तीन में उसने क्या लिखा, हमारे साथ पढ़िए उसको, हम आपको पढ़ाएंगे। वहां लिखा है कि दाऊद जब भजन चार लिख रहा था, तीन में क्या लिखा, यह जान रखो कि परमेश्वर ने अपने भक्त को अलग करके रखा है, अलग करके रखा है, बुराई से, पाप से, गुनाह से अलग करके रख दिया है, और जब वो पुकारेगा तब मैं उसकी सुन लूंगा। आमीन। जब आप संसार से अलग होते हैं, मतलब बुराई से अलग होते हैं, पाप से अलग होते हैं, धोखे से अलग होते हैं, व्यभिचार से अलग होते हैं, तमाम बुरे कार्यों से आप अपने आप को अलग रख पा रहे हैं, उस टाइम में क्या लिखा, पुकारो तब वह सुन लेगा। आमीन। यह है बात। आज क्या हुआ, yeshu masih के सामने भी शैतान पहुंच गया था, मन में बात किया था, विचारों में बात किया था, जैसे हनन्याह और सफीरा के मन के अंदर बात किया और विचारों को ही बदल दिया। परमेश्वर के लिए जो बलिदान लेके जाने वाले थे पति पत्नी, उस बलिदान का उसने खंड में कर दिया, तोड़ दिया बलिदान को। मतलब शैतान उसमें से बलिदान ले लिया, जो परमेश्वर का भाग था उसमें से वो खुद ले लिया। कैसे ले लिया? मन में बुरे विचारों को डाल करके, मन, मन के अंदर बहुत सारी बातों को, बुरी बातों को डाल करके वो परमेश्वर के भाग को खुद ले लिया और हनन्याह सफीरा ने दे दिया। मतलब जब आप झूठ बोले, ये किसका फल है? हनन्याह सफीरा जब झूठ बोलता है, ये शैतान का फल है। तो झूठ परमेश्वर के सामने बोला, पतरस के साथ बोले, बोल रहे हैं, तो वो परमेश्वर क्या, पवित्र आत्मा क्या किया? बोला तू शैतान की बात सुनकर यहां भी झूठ बोल रहा है। मतलब शैतान के फल को लेकर मेरे सामने भी वही फल प्रकट कर रहा है। तो परमेश्वर ने उसे धिक्कारा। क्या किया? वो तुरंत ही उस टाइम में तुरंत वो मर गए। बाइबल कहता है वो पति पत्नी हनन्याह सफीरा दोनों क्या हो गए? खत्म हो गए। बहुत खतरनाक था वो सिस्टम। याद रखो, आज भी परिस्थितियां ऐसी ही मनुष्य के अंदर जब होती हैं, जब वो परमेश्वर के राज्य के लिए बढ़ना चाहता है, जब वो yeshu masih के लिए अपने जीवन को सैक्रिफाइस करता है, बलिदान करता है। देखो, yeshu masih बलिदान होने के लिए आया था हमारे पापों के खातिर, दुनिया के पापों के लिए, हर मनुष्य के लिए बलिदान होने के लिए आया था। शैतान कभी नहीं चाहता कि वो बलिदान हो। शैतान को पता है कि अगर yeshu masih जो परमेश्वर का बेटा है, जो परमेश्वर की ओर से मेमना बन के आया है, यदि ये सलीब पर बलिदान हो गया तो मेरा काम खत्म हो जाएगा, मेरी पावर खत्म हो जाएगी। समझ रहे हैं क्या है आप? और इसीलिए वो जब से जन्म लेता है, जन्म लेने से, जन्म लेने के बाद से वो तुरंत ही शैतान लग जाता है yeshu masih को बिगाड़ने के लिए। मतलब yeshu masih जब पैदा हुए थे तो पूरा स्वर्ग स्वागत में खड़ा हो गया था, क्योंकि पहली बार स्वर्गदूत को यह इच्छा था कि परमेश्वर शरीर में दिख रहे थे पहली बार, तो वो कितने सामर्थ्य थे जरा सोच के आप देखिए। तो शैतान शुरुआत से ही लगा हुआ था कि ये yeshu masih जो है ये कदापि अपने काम को पूरा नहीं कर पाए, कहीं न कहीं ये इस झूठ में फंसे, कहीं न कहीं ये धोखे में फंस जाए। लेकिन वो परमेश्वर के पुत्र थे, वो वचन के अनुसार जी रहे थे, वो पवित्र आत्मा से परिपूर्ण थे। इसलिए शैतान को जब उत्तर देने की बात आती है तो उस वो शैतान को क्या करता है, अब वचन से ही उत्तर देता है। जरा समझिए, वो सोच रहा थे कि yeshu masih संसार में आए हैं और संसार उनको समेट लेगा, संसार उनको अपने में, अपने वश में कर लेगा, पर नहीं, yeshu masih ने क्या कहा, वचन से उसको उत्तर दिया। और यीशु ने कहा मनुष्य केवल रोटी से नहीं परंतु परमेश्वर के मुख से निकले हुए वचन से जीवित रहेगा। वचन को हाईलाइट किया प्रभु ने, वचन को ऊंचा स्थान दिया। जब आप वचन को ऊंचा स्थान देते हैं तो संसार की गंदगियां फिनिश, खत्म हो जाती हैं, मिट जाती हैं। आज वही हनन्याह सफीरा के अंदर संसार ने सोचा इन्हें हम अपने अंदर अपने आवेग में ले लेंगे, अप, अपने अंदर हम इनको दबा देंगे, और वही हाल हुआ। आपके मनों में विचार आते हैं, हाँ, जब आप परमेश्वर के लिए अपना दशवांश, परमेश्वर के लिए जब अपना बीज बोने के लिए आप तैयार होते हो तो कहीं ना कहीं शैतान आपको कुछ ना कुछ काम के लिए कर देता है, ये काम उधर हो गया, ये काम इधर हो गया, इसके पहले कोई काम नहीं था। लेकिन जब आपने परमेश्वर के राज्य के लिए बीज बोने के लिए मन को बनाया, तभी ये काम आ गया, तभी ये काम आ गया, तभी वो काम आ गया। तो जो बीज था उसको शैतान चोरी कर लेता है। उस टाइम में फिर आप एक बड़े धोखे के शिकार होते हैं, आप एक बड़े धोखे के शिकार होते हैं। वहां पर कुछ अफरा तफरी मचेगी आपके फाइनेंशियल सिस्टम में, आपके आर्थिक आर्थिक आपके धन में एक, एक बड़ा एक बड़ा शैतान का दखल अंदाजी होता है, इंटरफियर आ जाता है, हस्तक्षेप होने लगता है, फिर वहां पर बड़ा एक शैतान का धोखा दिखाई देने लगता है। हनन्याह सफीरा कुछ इसी तरीके से थे और आज भी ऐसी बहुत सारी चीजें होती हैं कि जब आप भी या, या लालच में आ जाते हैं या किसी धोखे में आ जाते हैं या किसी मोह में आ जाते हैं, अगर उस धनवान व्यक्ति के बारे में जिसको हमने आपको पढ़ाया था कि धनवान व्यक्ति से प्रभु ने कहा कि अपना धन को कंगालों को दे देना है, तब वो धन से प्रेम करने वाला व्यक्ति था, इसीलिए वो उद्धार के निकट नहीं जा सका और बाइबल कहती कि वो शोक करता हुआ वहां से चला गया। तो उसकी जिंदगी में शोक है, धन है, पर शोक गिफ्ट में मिला हुआ है, दुख उसके साथ मिला हुआ है, वो चला गया वहां से, वो उद्धार नहीं देखा। याद रखना। तो अपनी स्पिरिचुअल जिंदगी को, अपनी आत्मिक जिंदगी को किस तरह हम सुरक्षित कर सकते हैं, किस तरह हम उस आत्मिक जिंदगी को शक्तिशाली बना सकते हैं। क्या यह हनन्याह सफीरा अगर शैतान की बात नहीं मानी होती तो ये जो प्रभु के लिए किया इसको दस गुना करके प्रभु इसे और सौंपता, इसे और आशीषित करता। पर ये अपने मन में जो इसके मन के अंदर जो शैतान ने बातें की कि नहीं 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 चलो अभी इसको नहीं देना है, इसको यहां पर रख लेंगे और बोल देंगे यही है, केवल इतने में ही हमने जमीन बेचा, हमने केवल इतने में ही इस जमीन को बेचा है, ऐसा झूठ बोल देंगे। पर वो आधे पैसे को घर पे रखा और आधा ही लेकर गया, मतलब वो पैसा नहीं, मतलब उसको बीज बोले। हम परमेश्वर के लिए एक खुदावंद के लिए बलिदान बोल सकते हैं सम्मानित शब्दों में। तो वो वहां पर एक झूठ के शब्दों को शामिल किया, झूठ के विचारों को शामिल शामिल होने दिया और इसी कारण से वहां पर उनके लिए एक एक बड़ा ही विपत्ति का समय दिखाई दिया और वो शिकार हो गए विपत्ति का। याद रखना भाई, ये बड़ी ही डेंजर बात है, बड़ी खतरनाक चीज है ये कि हम परमेश्वर से झूठ नहीं बोले। हमें उसके सामने अगर हम खड़ाई से चलते हैं, उसके सामने हम अगर सच्चाई से जीने का प्रयास करते हैं, तो वो हमारे लिए खड़ा होता है, वो हमारी परिस्थितियों को बेहतर करेगा और उसका विस्तार करेगा। देखिए, जो झूठ होता है वो जल्दी फैल सकता है, मैं मानता हूं। जो झूठ होता है वो जल्दी हरा भरा दिखाई दे सकता है, पर वो जल्द ही, जितनी जल्दी बढ़ता है उतनी जल्दी वो खत्म भी हो जाता है। पर सच्चाई है कि वो स्लोली स्लोली चलता है, धीरे धीरे चलता है, पर वो उसका अंत नहीं, वो विस्तार होता जाता है और वो फैलता जाता है और उसे कोई खत्म नहीं कर सकता। यीशु ने इसीलिए कहा, मैं सत्य हूं, मैं मार्ग हूं, मैं सत्य हूं और मैं जीवन हूं। याद रखना, यीशु खुद सत्य है, तो उसके साथ रहने वाला व्यक्ति, उससे आशीष पाने वाला व्यक्ति, उसके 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 साथ जीने वाला व्यक्ति झूठ कैसे बोल सकता है? अगर वो झूठ बोल रहा है तो निश्चय ही वो यीशु के साथ नहीं, या हम कहें पवित्र आत्मा के साथ नहीं। वह पवित्र आत्मा जो पवित्र आत्मा नाम ही उसका पवित्र आत्मा है, जो पवित्र आत्मा है परमेश्वर।
उसके साथ हम किस तरीके से झूठ से पेश आ सकते हैं, छल से पेश आ सकते हैं, वो आपके लिए हानिकारक बन सकता है, वो आपके लिए बड़ा कष्टदायक बन सकता है। इसलिए हमें स्पिरिचुअल स्थिति को बलवान करना है, उसे पवित्रताई में लेके जाना है, उसके अंदर छल और कपट को जगह नहीं देना है। अगर हम पवित्र आत्मा से झूठ बोलते, मतलब प्रभु के दास से झूठ बोलते, परमेश्वर से झूठ बोलते, तो वहां हमारे लिए सही दशा नहीं आएगी। पर वहां पर एक कुरूपता, एक दूषिता का जीवन, एक जंगल नुमा परिस्थिति दिखाई देगी। इसलिए हमें वचन को समझने की आवश्यकता है कि हम क्या अपने जीवन में अपने आत्मिक परिस्थिति को सुरक्षित कर पा रहे हैं। जो वचन हमें दिया गया, क्या हमने उसे अपने भीतर चलन में प्रयोग किया? क्या हमने उस वचन को अपने परिवार में पूरा किया? क्या हमने उस वचन को अपने, अपने गांव, अपने देश में, अपने शहर में पूरा किया? नहीं। तब वो वचन आपके लिए कुछ नहीं कर सकता। देखिए, मन में तीसरी बात फिर से पढ़िएगा, प्रेरितों पांच वचन तीन, पतरस ने कहा, हे हनन्यान, शैतान ने तेरे मन में यह बात क्यों डाली है? तो आज इस बात को आप भी समझिए कि जब आप परमेश्वर के राज्य के लिए आगे बढ़ते हैं, जब आप सर्वशक्तिमान से अपनी जिंदगी में कुछ हासिल करना चाहते, कुछ प्राप्त करना चाहते हैं, वो आपके मन में कुछ बुरी चीजों को डाल करके उस तथ्य को, उस बल को जो आप प्रा-, जो आप प्राप्त करना चाहते हैं परमेश्वर से, वो आप ना प्राप्त कर सकें, उसका प्रयास होता है। और इसलिए वो आपके मन में बुरी चीजों को डालता है। किसके विरोध में डालता है? परमेश्वर के विरोध में, यीशु के विरोध में आपके मन में चीज डालेगा। और आपको लगेगा कि ये तो कुछ सही हो रहा है, ये तो परमेश्वर कर रहे हैं क्या? नहीं, प्रभु अपने वचन से समझौता नहीं। अगर आप गलत कर रहे हैं तो गलत अगर आप कर रहे हैं, मतलब वचन को अगर अपनी जिंदगी में पूरा नहीं कर पा रहे हैं, तो आप उसी के अनुसार ही अपनी जिंदगी में परिणाम को देखते हैं। पर यदि आप उसके वचन को पूरा करते हैं तो निश्चय ही हमारे लिए आशीर्वाद तो है, प्लस अनंत जीवन भी है। आमीन। इस बात को समझिए प्रियजन, आज जो हनन्याह सफीरा के साथ घटना घटी है, कुछ भूमि बेची थी और उसके दाम में से कुछ रख छोड़ा। क्यों रख छोड़ा? क्यों रख छोड़ा? किसने कहा रख छोड़ने के लिए? शैतान ने कहा था। और शैतान की बातों को हनन्याह सफीरा ने मान लिया और इसलिए उनके फैमिली में, उनके जीवन में वो मृत्यु आ गया। आज्ञाओं को तोड़ने का मतलब मृत्यु।
परमेश्वर के वचन को तोड़ने का मतलब मृत्यु, एक आत्मिक मृत्यु होती है, एक शारीरिक। तो अक्सर इंसान आत्मिकता में मर जाता है और जो आगे जिंदगी जीना होता है वो झूठ फरेब और बड़े घमंड के साथ जी लेता है, वो बात की बात है, पर उसका अंत बड़ा बुरा है। इसलिए प्रभु यहां पर कह रहे हैं कि हनन्याह सफीरा ने शैतान की बातों को अपने मन में ले लिया, मन में बात किया, उन्होंने उसको कर भी दिया। तो करने के बाद इनकी जिंदगी में रिजल्ट क्या आया कि ये दोनों पति पत्नी क्या हो गए, समाप्त हो गए। तो प्रभु के दास दासी, आज तो इंसान मरता नहीं है, शरीर उसका नहीं मरता है, पर वो आत्मा से कमजोर हो जाता है। वो आत्मिक तरीके से या फाइनेंशियल तरीके से, आर्थिक तरीके से कमजोर हो जाता है। कहीं ना कहीं उसकी जिंदगी में ऐसे कुछ दीमक लग जाते हैं कि वो अपने आत्मिक जिंदगी को शक्तिशाली रूप में नहीं देख पाता, और वो फिर प्रभु को देखने, प्रभु के प्रति जो उसका नजरिया होता है वो बदल जाता है। इसलिए याद रखो कि जब आप वचन पूरा कर रहे होते हैं तो आपके आंखों में एक अलग रोशनी परमेश्वर की ओर से आती है। जब आप वचन को पूरा कर रहे होते हैं, आपके जीभ में परमेश्वर की शक्ति अलग स्थान पे आपको रखती है। आपके अंदर एक समझ, आपके कामों में एक बरकत, आपके कार्यों में क्रियाशीलता और आपके हर कामों में एक विशेष उन्नति दिखाई देने लगती है यीशु के नाम में। तब आप बोलते हो कि हाँ जी ये बीमार थे, ये कब भर, कब चंगे हो गए पता ही नहीं चला। हाँ तब से जब मैंने कुछ सोचा था वो काम मेरे सोचने के पहले पहले ऐसा होने लगा, या मैंने जब सोचा वैसे ही होने लगा। ये सब फास्ट कैसे होता है? जब हम उसके लिए समर्पित होते हैं।
चर्च की सभी प्रार्थनाओं को और परमेश्वर के दास के द्वारा टीचिंग सुनने के लिए और अपडेट्स को जानने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि जब भी लाइव प्रार्थना हो तो सबसे पहले आप देख सकें।